वंदे मातरम दोस्तों, welcome to effective study. सबसे पहले सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि भारतीय तिरंगे की जो जर्नी रही है वो शुरुआत से लेकर आखिर तक कैसे जो वर्तमान तिरंगा है हमारा, जो नेशनल फ्लैग है, उसका जो वर्तमान स्वरूप है वो हमको कैसे प्राप्त हुआ है, उसकी पूरी जर्नी क्या है। साथ ही ये समझेंगे कि pingali venkayya कौन है और उनका हमारे नेशनल फ्लैग में क्या योगदान है। एक भारतीय होने के नाते आपको ये सारी जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो भारतीय झंडा है वो हमें सात अगस्त उन्नीस सौ छह को प्राप्त हुआ था। और ये जो है देखो, कलकत्ता में एक पारसी बागान स्क्वायर है, वहां पर पारसी क्लब द्वारा ये फहराया गया था। और इसमें तीन कलर होते थे, ऊपर सबसे ऊपर जो है वो हरा रंग, फिर बीच में पीला रंग और सबसे नीचे लाल रंग होता था। ये तीनों रंग जो है वो अलग-अलग धर्मों को दर्शाते थे। हरा रंग इस्लाम धर्म को, जबकि पीला हिंदू धर्म को, और यहाँ लाल रंग जो है बौद्ध धर्म को दर्शाता है। इसमें यहाँ बीच की पट्टी पर वंदे मातरम लिखा हुआ है और नीचे जो है वो चांद बना हुआ है जो इस्लाम धर्म का प्रतीक है, जबकि यहाँ सूर्य बना हुआ है जो हिंदू धर्म को दर्शाता है। और यहाँ ऊपर हरे रंग की पट्टी पर ये आठ कमल के चिन्ह बने हुए हैं। ये आठ कमल उस समय जो आठ ब्रिटिश प्रांत हुआ करते थे उनको दर्शाता है। तो ये था हमारा पहला भारतीय झंडा। इसके बाद देखिए मैडम भीकाजी कामा जो कि खुद भी एक पारसी थी, तो उन्होंने उसी को जो पारसी क्लब द्वारा कलकत्ता में इस्तेमाल हुआ था उसी को उन्होंने बाईस अगस्त उन्नीस सौ सात को जर्मनी के स्टटगार्ट में एक अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन में उन्होंने इसका जो इस ध्वज को जो है फहराया था। तो यहाँ से ये जो है वो काफ़ी फेमस हो गया था, क्योंकि मैडम भीकाजी कामा जो है एक प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रही हैं और इंडियन नेशनल कांग्रेस से जुड़ी हुई रही हैं। इसके बाद जो उन्नीस सौ सत्रह में मूवमेंट हुआ था जिसका नाम है होम रूल मूवमेंट, ये डॉक्टर एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक के द्वारा इस झंडे को उस मूवमेंट में फहराया गया था। और ये जो है थोड़ा डिफरेंट था और इसमें क्या है कि इस प्रकार से रेड और ग्रीन पट्टियों का अल्टरनेट एक प्रोसेस बना हुआ था इस प्रकार से, और यहाँ ऊपर लेफ्ट कॉर्नर में ऊपर यूनियन जैक बना हुआ था। सप्तऋषि थे, यहाँ पर सप्तऋषि सात तारे दर्शाए गए हैं, जबकि चांद और तारे भी दर्शाए गए हैं। तो ये जो है एक मिला जुला फॉर्मेट था, लेकिन ये काफी डिफरेंट था हमारे लेकिन इसके बाद अचानक से जो पहले का था ना उसमें थोड़ा सा बदलाव करके इस्तेमाल किया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा उन्नीस सौ इकतीस में।
पहले के फ्लैग से।
उन्नीस सौ इकतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में ही एक मैप का जो प्रस्ताव पारित किया गया था और इसमें इस झंडे को मंजूरी मिली थी। इसमें ऊपर केसरिया रंग, नीच बीच में सफेद रंग जिसमें चरखा बना हुआ है। और उस समय क्या था, ये चरखा जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया था, जो नेशनल मूवमेंट था उसमें चरखा जो है वो आत्मनिर्भरता का एक प्रतीक था, तो एक नेशनल सिंबल बन गया था उस समय जो है वो स्वतंत्रता आंदोलन के लिए। और नीचे जो है सबसे नीचे ग्रीन, इसमें ग्रीन पट्टी है हरे रंग की। तीनों रंग का अपना अपना महत्व है। हम जानते हैं कि ऊपर जो केसरिया रंग है वो साहस और बलिदान का प्रतीक है, जबकि ये सफेद रंग जो है वो शांति और पवित्रता का, और नीचे ये जो हरा रंग है वो संपन्नता और समृद्धि का प्रतीक है। लेकिन जो वर्तमान indian national flag है वो जो है एक भूभौतिकविद थे pingali venkayya, और ये जो है इनके द्वारा 1916 में ये झंडा डिजाइन किया गया था और इन्होंने पूरी तरह से महात्मा गांधी जी से अनुमति लेकर इस झंडे को डिजाइन किया था। अब ये pingali venkayya के बारे में हम पूरा डिटेल में समझेंगे ना। आपको इतना बता दें इसमें कि pingali venkayya के बारे में आपको देखो दोस्तों मालूम होना चाहिए, क्योंकि जो वर्तमान स्वरूप है वो इन्हीं के द्वारा बनाया गया है। यहाँ बीच में जो सफेद पट्टी है उसमें अशोक चिन्ह लिया गया है जिसमें 24 तीलियां होती हैं यहाँ पर। तो ये जो है हमारा वर्तमान स्वरूप है pingali venkayya के द्वारा बनाया गया था। और pingali venkayya जो है वो वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज की कल्पना करने वाले महान स्वतंत्रता सेनानी थे pingali venkayya. और इनका जो जन्म है वो आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम में हुआ था 1878, 2 अगस्त 1878 को हुआ था। और ये जो है वो गांधी जी के संपर्क में आए थे, तब जाके इन्होंने 1921 में ये राष्ट्रीय ध्वज जो है तैयार किया। हालांकि इन्होंने जो इसका जो डिजाइन है वो 1916 से ही तैयार करना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन 1916 से 1921 तक इन्होंने विश्व के तमाम झंडों का अध्ययन किया और उसके बाद इन्होंने एक फाइनल निष्कर्ष निकालकर ये झंडा तैयार किया। 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इस ध्वज में सफेद रंग की जो पट्टी है उसमें अशोक चक्र जोड़ा और अंत में 22 जुलाई 1947 को इसे राष्ट्रीय ध्वज के लिए चुन लिया गया था। तो इसको जो बनाने वाले थे श्री पेंग-, अ, pingali venkayya, उनको उन्होंने जो है 1961 में इस दुनिया से अलविदा कह दिया था और उनकी याद में 2009 में एक भारतीय टिकट जारी किया गया था इनकी याद में, जो कि यहाँ पर दिखाया गया है। ये pingali venkayya की फोटो है। तो उम्मीद है आज के बाद आपको ये सोचना नहीं पड़ेगा कि pingali venkayya कौन है और हमारा जो नेशनल फ्लैग है वो कैसे बना। एक भारतीय होने के नाते आपको ये सारी जानकारी होनी चाहिए, इसलिए दोस्तों के साथ जितना हो सके उतना इस जानकारी को शेयर कीजिए। Thanks to watch. जय हिंद, जय भारत।